नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की मुख्य खबर से।
उन्नाव में सात सेंटीमीटर कम हुआ गंगा का जलस्तर, सैकड़ों मकान अब भी जलमग्न, छतों पर रातें गुजार रहे लोग। उन्नाव में गंगा का जलस्तर पिछले दस दिनों से बढ़ने के कारण चेतावनी बिंदु पार कर गया था। जलस्तर में आज मामूली गिरावट दर्ज की गई। इसके बावजूद तटवर्ती इलाकों के सड़कों, मकानों में रहने वाले लोग खुले आसमान के नीचे रातें गुजार रहे हैं। घरों के आसपास पानी भरा होने से लोगों को मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। सोमवार दोपहर 12 बजे गंगा का जलस्तर 112.470 मीटर मापा गया था, जो शाम 6 बजे तक स्थिर रहा। बीती रात भी गंगा के जलस्तर में गिरावट दर्ज की गई। केंद्रीय जल आयोग ने बताया कि सोमवार सुबह 8 बजे 3 सेंटीमीटर घटकर 112.440 मीटर दर्ज किया गया। वहीं शाम को 6 बजे 112.400 मीटर पहुंच गया। 24 घंटे में 7 सेंटीमीटर जल स्तर में गिरावट दर्ज की गई। वहीं चेतावनी बिंदु के ऊपर पानी होने के कारण पश्चिमी क्षेत्र के कई मोहल्लों के सड़कों सड़कों घर पूरी तरह से जलमग्न हैं। इससे यहाँ के रहने वाले लोग छतों पर अपनी रातें गुजार रहे हैं। वहीं बिजली कटने के कारण लोगों को खासी दिक्कतें उठानी पड़ रही हैं। बिजली विभाग के एक्स ई एन बकार अहमद ने बताया कि पानी भरा होने के चलते ही विद्युत कटौती की जा रही है, जिससे कोई हादसा ना हो। केंद्रीय जल आयोग के कर्मचारियों ने बताया कि दो दिन पहले कन्नौज और फर्रुखाबाद में गंगा के जल स्तर में गिरावट दर्ज की गई थी। इससे कयास लगाए जा रहे थे कि उन्नाव में भी जलस्तर कम होगा। हालांकि 24 घंटे में 7 सेंटीमीटर पानी में गिरावट दर्ज की गई। अब जलस्तर बढ़ने के चांस नहीं है, जिससे लोगों को राहत मिलेगी। उन्नाव से ब्यूरो रिपोर्ट।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।